MPS Motivators में आपका स्वागत है। आज हम फिर हाजिर है Class 5 के पर्यावरण और हम के चैप्टर 12 के मान गए लोहा से रिलेटेड कुछ सक्षमता परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। तो आइए देखते हैं हम सक्षमता परीक्षा के लिए कुछ important question. Question number one है, विश्व विकलांगता दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है चार दिसंबर, तीन दिसंबर, अठारह जनवरी, पाँच जून। इसका सही आंसर हो जाएगा तीन दिसंबर, जो ऑप्शन नंबर बी में है। देखेंगे अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर टू है, नेत्रहीन बच्चे कैसे पढ़ते हैं? ऑप्शन है स्लेट से, दूसरा ऑप्शन है ब्रेल लिपि द्वारा, तीसरा ऑप्शन है हारमोनियम से, चौथा ऑप्शन है विशेष विद्यालय में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ब्रेल लिपि द्वारा। ठीक है, ब्रेल लिपि द्वारा नेत्रहीन बच्चे पढ़ाई करते हैं। उसमें ब्रेल लिपि में छह बिंदुओं पर आधारित एक स्लेट होती है जो आयताकार होती है, उसी के द्वारा वो छूकर पढ़ाई करते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन, ब्रेल लिपि कितनी बिंदुओं पर आधारित होती है? ब्रेल लिपि कितनी बिंदुओं पर आधारित होती है? ऑप्शन है चार, छः, आठ और दस। इसका सही आंसर हो जाएगा छः, जो ऑप्शन नंबर बी में, यही इसका सही आंसर हो जाएगा। ब्रेल लिपि जो है वो छह बिंदुओं पर आधारित होती है और एक स्लेट होता है जो आयताकार होता है। आयताकार स्लेट पे छह बिंदु होती है जो उभरी उभरी हुई होती है, उसी को छूकर नेत्रहीन बच्चे अपने पढ़ाई को पूरी करते हैं। देखेंगे अब नेक्स्ट क्वेश्चन, मान गए लोहा अध्याय में किस जिले की चर्चा की गई है? ऑप्शन है गया, वैशाली, पटना और जमुई। चार ऑप्शन दिया गया इसमें, गया, वैशाली, पटना और जमुई। इसका सही आंसर हो जाएगा जमुई, जो ऑप्शन नंबर डी में है। देखेंगे अब नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन है, ब्रेल लिपि की स्लेट कैसी होती है? ऑप्शन है गोलाकार, आयताकार, अंडाकार और वर्गाकार। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, जो ऑप्शन नंबर बी है वो है आयताकार। आयताकार स्लेट होता है, ब्रेल लिपि की स्लेट आयताकार होती है, उसमें छह बिंदुएं होती है और वो उभरी उभरी हुई बिंदु होती है जिसको कि छूकर नेत्रहीन बच्चे उस पर पढ़ाई करते हैं। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। इस चैप्टर से कुछ इतना ही क्वेश्चन है जो सक्षमता परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट चैप्टर के साथ। आज के लिए इतना ही। तब तक आप हमारे वीडियो को देखें, लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल MPS Motivators को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।